Hello Namaste and welcome to Movies Illustrator. आज हम finding dory नाम की एक मूवी के बारे में बात करेंगे जो 2016 में रिलीज़ हुई एक American computer animated adventure film है जिसे disney ने बनाया है और pixar ने रिलीज़ किया है। ये finding nemo का सीक्वल है और डॉरी के कैरेक्टर से हमें पार्ट 1 यानी finding nemo में ही इंट्रोड्यूस कर दिया गया था और डॉरी को शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस की बीमारी है। ये कहानी डॉरी, जो कि एक regal blue tang type fish है, उसके बारे में है कि कैसे भूलने की बीमारी के बावजूद वो अपने मॉम डैड जेनी और चार्ली, जिनसे वो बचपन में बिछड़ गई थी, उनको ढूंढ पाई और उनसे मिली। मूवी फिशेस की लाइफ के बारे में है और सच बताओ तो काफ़ी अनरियलिस्टिक सी भी लगती है, सो लॉजिक का उपयोग वर्जित है। मूवी की शुरुआत में हम डॉरी को उसके पेरेंट्स के साथ देखते हैं, जहां वो उसे इस बात के लिए ट्रेन कर रहे थे कि वो अपने घर से ज़्यादा दूर ना जाए और अपने घर को याद रख पाए। जेनी और चार्ली उसके साथ पिकाबू खेलते हैं जिसमें वो छुपते हैं और डॉरी को काउंट करना था, पर डॉरी जैसे काउंट करना शुरू करती है वो ये भूल जाती है कि वो अपने मॉम डैड के साथ गेम खेल रही थी और दूसरी तरफ जाने लग जाती है, जहां पर जेनी और चार्ली उसे अंडरटोन की तरफ नहीं जाने की हिदायत देते हैं क्योंकि वो उधर जाकर वहां से गुम हो सकती है। जब डॉरी डरती है कि वो फिर से गलती कर देगी तो उसे ये भी समझाते हैं कि हम तुम्हें कभी भी नहीं भूलेंगे और तुम भी हमारे बारे में कभी नहीं भूलोगी। पर एक दिन डॉरी जाने अनजाने अंडरटोन की तरफ चली जाती है और अपने पेरेंट्स से बिछड़ जाती है। छोटी सी डॉरी अकेले बहुत डरी हुई है और समंदर की हर फिश से अपने मॉम डैड के बारे में पूछती है, पर अपने पेरेंट्स के बारे में कोई सही डिटेल्स भी नहीं दे पाती और धीरे धीरे सब कुछ भूलने लग जाती है। और ऐसे ही काफी साल निकल जाते हैं और वो बड़ी भी हो जाती है और वो यहीं पर मार्लिन से टकराती है जब मार्लिन नीमो को ढूंढने जा रहा होता है मूवी के पार्ट 1 में। मूवी का टाइमलाइन अब वहाँ शिफ्ट होता है जब मार्लिन ने नीमो को ढूंढ लिया है और अब मार्लिन, नीमो और डॉरी सब एक साथ रीफ में रहते हैं और उन्हें वहाँ रहते हुए एक साल होने को आया है। डॉरी नीमो के साथ स्कूल जाती है और स्कूल में पढ़ाई करती है और आज की क्लास में टीचर अंडरटोन के बारे में पढ़ा रहे थे, जहां से डॉरी को अपने मॉम डैड का फ्लैशबैक आता है क्योंकि उन्होंने भी उसे अंडरटोन के बारे में बताया था और उससे दूर रहने की हिदायत दी थी। डॉरी को चोट लगती है और वो बेहोश हो जाती है और वो नींद में अपने घर का एड्रेस बोलती है जो कि था ज्वेल ऑफ मोरोबे, कैलिफोर्निया, जिसे नीमो सुनता है। पर अगले ही पल डॉरी सब कुछ भूल भी जाती है, पर जैसे ही नीमो उससे बोलता है कि तुम्हारे घर का एड्रेस ज्वेल ऑफ मोरोबे कैलिफोर्निया है, डॉरी को फिर से सब कुछ याद आ जाता है और वो तुरंत कैलिफोर्निया जाने लगती है ताकि अपने पेरेंट्स से मिल सके। मार्लिन उसे रोकता है कि कोई कहीं नहीं जाएगा और अब सब यहीं रहेंगे। तो डॉरी बताती है कि मैं अपने पेरेंट्स को मिस करती हूँ और उनसे मिलना चाहती हूँ और मैं यहाँ अकेले नहीं कर सकती, तो मुझे हेल्प करो। मार्लिन बोलता है कि मैं समझता हूँ कि अपनी फैमिली से बिछड़ना कैसा होता है और अब तीनों निकल पड़ते हैं डॉरी के पेरेंट्स को खोजने के टास्क पर। और अब इसके लिए उन्हें फिर से पूरा ओशन क्रॉस करके जाना है और फर्स्ट पार्ट की ही तरह मार्लिन, नीमो और डॉरी सी टर्टल क्रश की हेल्प लेते हैं और the great barrier reef को क्रॉस करते हैं। रीफ क्रॉस करने के बाद वो लोग उस जगह पर पहुंचते हैं जहां पे डॉरी अपने बचपन में भी आई थी और इस जगह पर पहुंचने पर उसे फिर से मेमोरी फ्लैशेस आते हैं जिसमें वो अपने पेरेंट्स का नाम याद करती है, जेनी और चार्ली। और अब वो वहाँ पुकार पुकार कर सबसे पूछती है कि कोई जेनी और चार्ली को जानता है, और इस आवाज़ से वहाँ एक बहुत बड़ा हम्बल डोल्ट स्क्विड जाग जाता है और इन पर अटैक कर देता है। वो ऑलमोस्ट नीमो को खा ही जाने वाला था, पर ये कैसे भी अपने आप को वहाँ से बचाते हैं। नीमो को चोट लगी देखकर मार्लिन गुस्सा हो जाता है और डॉरी को डांट लगा देता है। डॉरी उदास होती है और बोलती है कि मैं हेल्प लाऊंगी, और हेल्प लाने के लिए सरफेस पर पहुंच जाती है। वहां पर एक मरीन लाइफ इंस्टीट्यूट के कुछ स्टाफ थे जो डॉरी की हेल्प करने के लिए उसे उठा लेते हैं क्योंकि डॉरी के बॉडी पर कुछ कचरा फंस गया था। मरीन लाइफ इंस्टीट्यूट के स्टाफ का काम था सी लाइफ की सुरक्षा करना, सो वो डॉरी को टैग लगा देते हैं और उसे क्वारंटीन में डाल देते हैं ताकि डॉरी की तबीयत कैसी रहती है उसे मॉनिटर किया जा सके। इंस्टीट्यूट के अंदर डॉरी को एक टैंक के अंदर रखा जाता है जहां उसे 7 लेग वाला ऑक्टोपस हैंक मिलता है। हैंक जब डॉरी का टैग देखता है तो उसे डील करता है कि वो उसकी मदद करेगा अपनी फैमिली को ढूंढने में और उसके बदले डॉरी को अपना टैग हैंक को देना होगा, क्योंकि हैंक हमेशा से क्लीवलैंड एक्वेरियम जाना चाहता था और डॉरी को वहीं जाने का टैग लगा हुआ था। यहाँ हैंक बताते हैं कि ज्वेल ऑफ मोरोबे कैलिफोर्निया यही जगह है। डॉरी बोलती है कि यही मेरा घर हुआ, मतलब मैं यहीं से हूँ, मेरे पेरेंट्स भी यहीं होंगे। हैंक को डॉरी की शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस की बीमारी का भी पता चलता है। हैंक उसे वहाँ एक कॉफी पॉट में लेकर इंस्टीट्यूट का मैप दिखाने चल देता है ताकि डॉरी ये पता लगा सके कि उसके पेरेंट्स इंस्टीट्यूट के किस डिपार्टमेंट से हैं। मैप को देखते हुए डॉरी को फिर से मेमोरी फ्लैश आता है जिसमें उसके पेरेंट्स उसे घर का रास्ता सिखाने के लिए she shells की लाइन बनाते थे और उसे she shells ढूंढने के लिए भी बोलते थे। यहाँ डॉरी एक बकेट में गिर जाती है जिसके ऊपर डेस्टिनी लिखा हुआ था। डेस्टिनी एक वेल शार्क थी और इंस्टीट्यूट के अंदर ही रहती थी। इंस्टीट्यूट के स्टाफ डॉरी को डेस्टिनी के चैम्बर में डाल देते हैं। डेस्टिनी शार्क डॉरी को बताती है कि हम दोनों बचपन के फ्रेंड्स हैं और हम दोनों वेल की लैंग्वेज में पाइप्स के थ्रू बातें किया करते थे और डॉरी का घर ओपन ओशन एग्जिबिट में है। यहाँ डॉरी बेलगुआ वेल बेली से मिलती है जो कि एक हेड इंजरी के कारण अपनी इको लोकेशन यूज नहीं कर पाता था। यहाँ हैंक भी आ जाता है और डॉरी को ओपन ओशन एग्जिबिट में ले जाने के लिए तैयार भी हो जाता है। इधर मर्लिन को इस बात का बुरा लगता है कि उसने डॉरी से ऐसे बात की और दो सोते हुए सी लायन फ्लूक और रडर से इंस्टीट्यूट के अंदर जाने का रास्ता पूछता है। सी लायन मर्लिन और नीमो की हेल्प करते हैं और बेकी को बुलाते हैं जो कि एक ब्लैक लून बर्ड है। सी लायन मर्लिन को एक बकेट भी देते हैं जिसके अंदर डालकर मर्लिन और नीमो को बेकी इंस्टीट्यूट के क्वारंटीन वार्ड में पहुंचा देगी। इधर हैंक डॉरी को एक बच्चे के वाटर बॉटल में डालकर एक प्रैम के सहारे ओपन she exhibit की तरफ चल देते हैं, पर डॉरी फिश भूल जाती है कि अब उसे किस ओर जाना है और हैंक को लेकर किसी और ही डायरेक्शन में चल देती है, जहां से प्रैम एक दीवार से टकरा जाती है और दोनों एक टचिंग टैंक में गिर जाते हैं। और फाइनली यहाँ पर डॉरी को अपना घर दिखता है, open ocean exhibit. Hank Dory को लेकर उसके चैम्बर के ऊपर पहुंचता है और उसका कप खोलकर अंदर डाल देता है। डॉरी भी उसे अपना टैग दे देती है। डॉरी को नीचे शेल्स रखे हुए मिलते हैं जिनको फॉलो करते हुए डॉरी अपने घर पहुंच जाती है, पर सैडली अब वहाँ कोई नहीं रहता था। डॉरी को अपने बचपन की मेमोरी फ्लैश भी आती है जिसमें उसे ये याद आता है कि एक बार अपनी मॉम को उदास देखकर वो उनको खुश करने के लिए पर्पल शेल्स लाने गई थी और तभी अंडरटोन में फंस गई थी और उनसे बिछड़ गई थी। वहाँ डॉरी दो छोटे क्रैब से मिलती है जहाँ वो बताते हैं ब्लू टैंक फिशेस जो कि डॉरी और डॉरी के पेरेंट्स भी हैं, उन सबको फिर से क्वारंटीन में डालकर क्लेवलैंड के एक्वेरियम में भेजा जा रहा है। दोनों क्रैब ये भी बताते हैं कि अंडरटोन की पाइप से वो फिर से क्वारंटीन में पहुंच सकती है जहां वो अपने पेरेंट्स से भी मिल सकती है। डॉरी हिम्मत करके पाइप्स में चली जाती है, पर थोड़ी देर बाद ही डायरेक्शंस भूल जाती है और पाइप से वो डेस्टिनी ब्लू वेल से बातें करती है और उससे डायरेक्शंस भी पूछती है। यहाँ बेली अपनी इको लोकेशन को ठीक कर लेता है और उसकी हेल्प लेकर डॉरी पाइप से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढती है और वहीं रास्ते में मार्लिन और नीमो से भी टकरा जाती है। वो लोग भी उसे खोजते खोजते पाइप के रास्ते ही आ रहे थे। डॉरी, मार्लिन और नीमो अगेन क्वारंटीन के पास पहुंच गए थे और डॉरी अब फाइनली अपने पेरेंट्स से मिलने वाली थी। क्वारंटीन जाकर तीनों बहुत सारे कंटेनर्स के ऊपर से उछलते हुए ब्लू टैंक फिशेस की कंटेनर में जाने लगते हैं, पर गलती से एक पोछे की बकेट में गिर जाते हैं। यहाँ हैंक आकर डॉरी, मर्लिन और नीमो को बचाता है और ब्लू टैंक फिशेस के कंटेनर में डाल देता है। यहाँ इनके पास सिर्फ 3 मिनट का टाइम था क्योंकि अब शाम हो गई है और इंस्टीट्यूट बंद करके फिशेस की ट्रक को क्लीवलैंड भेजा जाने वाला है। डॉरी बाकी फिशेस से अपने मॉम डैड के बारे में पूछती है, जो फिर बताते हैं कि डॉरी के गुम हो जाने के बाद उसके पेरेंट्स भी पाइप के रास्ते क्वारंटीन आए थे क्योंकि उन्हें लगा कि डॉरी भी यही होगी, पर उसके बाद वो कभी ओपन ओशन एग्जिबिट में वापस नहीं आए और शायद इसका मतलब हुआ कि अब वो जिंदा नहीं है। ये न्यूज़ डॉरी को बहुत हर्ट करती है और वो अपना होश खोने लगती है। हैंक डॉरी को एक कंटेनर में निकाल लेता है, पर मार्लिन और नीमो अंदर ही रह जाते हैं और उनको ट्रक में रखकर क्लीवलैंड की तरफ ले जाने लगा जाता है। हैंक को भी इंस्टीट्यूट स्टाफ पकड़ लेते हैं, जिससे डॉरी उसके हाथ से गिरकर समंदर में पहुंच जाती है। डॉरी एक बार फिर से समंदर में पहुंच गई थी और ये वही जगह थी जहां वो एक बार अपने बचपन में भी आई थी। और फिर से बाकी फिशेज से अपने मॉम डैड का एड्रेस पूछती है, पर कोई बता नहीं पाता और अब वो धीरे धीरे सब कुछ भूलने लगी है। पर तभी उसे वहाँ कुछ सेल्स पड़े हुए दिखाई देते हैं और ये उसे याद आता है कि उसके मॉम डैड ने उसे सेल्स फॉलो करने के लिए बोला था। वो वैसा ही करती है और एक छोटे से घर में पहुंचती है और वहाँ दो ब्लू टैंक फिशेज आ रही थी और वो डॉरी को देखकर पहचान गई और गले लगा लेती हैं। और यही डॉरी के मॉम डैड थे। वो डॉरी को बहुत इनकरेज करते हैं क्योंकि शॉर्ट टर्म मेमोरी होने के बावजूद उसने अपने मॉम डैड को ढूंढा। इधर ट्रांसपोर्टेशन ट्रक के अंदर नीमो और मार्लिन डॉरी को ढूंढ रहे थे और हैंक को भी नहीं पता था कि आखिर डॉरी कहाँ गई। और अब एक्वेरियम स्टाफ ने हैंक को भी एक बॉक्स के अंदर बंद कर दिया था। इधर डॉरी अपने पेरेंट्स को मार्लिन और नीमो के बारे में बताती है। फिर उसे ये भी याद आता है कि मार्लिन और नीमो तो ट्रक के अंदर है और अब वो टाइम आ गया है जब ट्रक इंस्टीट्यूट से निकल गई थी। डॉरी वेल की लैंग्वेज में डेस्टिनी और बेली को समंदर में अपनी तरफ बुलाती है और बेली की इको लोकेशन की एबिलिटी का यूज करके वो ट्रक की लोकेशन पता करते हैं और ट्रक का पीछा करते हैं जब वो एक ब्रिज को क्रॉस करने वाली थी। अब उन्हें ट्रैफिक रोकना था ताकि ट्रक को रोका जा सके। सो डॉरी डेस्टिनी की मदद से ब्रिज पर थ्रो होती है और बहुत सारे ऑटर रोड ब्लॉक करके खड़े हो जाते हैं। सारे लोग अपनी कार्स रोक देते हैं और ट्रक भी रुकता है। ऑटर्स तुरंत डॉरी को ट्रक के अंदर ले जाते हैं और हैंक ऑक्टोपस उसे जल्दी से टैंक के अंदर डाल देता है क्योंकि पानी के बाहर उसे सांस लेने में भी दिक्कत हो रही थी। अब मर्लिन बेकी फिश को बुलाता है और बेकी जल्दी से सिर्फ मर्लिन और नीमो को लेती है और समंदर में ड्रॉप कर देती है। डॉरी वहां पीछे छूट जाती है। बेकी बर्ड फिर से डॉरी को लेने जाती है पर तब तक बहुत लेट हो चुका था और ट्रक बंद हो जाता है और चल पड़ता है। हैंक अब समंदर में जाने की उम्मीद छोड़ चुका था पर डॉरी के बताने पर वो लोग इमरजेंसी एग्जिट से निकलकर ट्रक की फ्रंट सीट पर पहुंच जाते हैं। ड्राइवर्स ये सब देखकर डर जाते हैं और ट्रक से भाग जाते हैं। जिसके बाद अब हैंक डॉरी को वाटर बॉटल में डाल देता है और ट्रक ड्राइव करता है और बहुत ही रफ ड्राइविंग करने के बाद उनका रास्ता पुलिस भी रोके खड़ी थी। इन सबको देखते हुए वो रोड छोड़कर कच्चे रास्ते से ट्रक को सीधे समंदर में गिरा देते हैं और मरीन लाइफ इंस्टीट्यूट का मोटो कंप्लीट कर देते हैं जो कि था रेस्क्यू, रिहैबिलिटेशन एंड रिलीज।
अब आगे हम देखते हैं कि सब साथ में एक फैमिली की तरह रीफ में जाकर रहते हैं और हैन ऑक्टोपस अब वहाँ बाकी फिशेस का टीचर बन गया है। डॉरी अब इंडिपेंडेंटली ड्रॉप ऑफ पर जाकर व्यू देखती है और उसे एक फ्लैशबैक आता है जिसमें उसके पेरेंट्स उसे बोलते हैं, you can do whatever you put your mind into.
It means you can do whatever you put your mind to, Dory.
और मूवी इधर ही ख़त्म हो जाती है। मूवी देखने पर बहुत ही अनरियलिस्टिक लगती है, पर एनिमेशन बहुत ही अमेजिंग है। और सबसे बड़ा पॉइंट है इस मूवी का डॉरी का वॉइस आर्टिस्ट। चाहे वो बचपन की डॉरी हो या बड़े होने वाली डॉरी हो, वॉइस आर्टिस्ट ने जैसे हर इमोशन जी के बोला है। और डॉरी का dialogue just keep swimming, just keep swimming बहुत ही फेमस हुआ था। So if you like to watch more then hop on and tag on for more as such. Thank you, bye bye, tata.